तो दोस्तों, आज मैं आपको सीधा लेकर चलता हूँ HMEL की साइट में, जो की बटेंडा के अंदर लोकेटिट है और ये एक 200 एकड की साइट है, जिसके अंदर 800 एकर्स इस रेजिदेंचल टाउन्शिप ये एक हिंदुस्तान पेट्रूलियम का जोइंट वेंचर प्रोजेक्ट है विद मितल सिंगपोर और ये पूरा 800 एकड का प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट ग्रेमनाथ जी द्वारा डिजाइन है, जो की इंडिया के बहुत टॉप नॉच लीडिंग आर्किटेक्ट है जब इनकी आर्किटेक्ट्ट्र टीम और HMEL की टेक्निकल टीम एक प्रोड़क्ट को जब धून रही थी, तो उनके दिमाग के अंदर कुछ एप्रिहेंशन थी, क्योंकि कहीं न कहीं उन्होंने जो फर्स्ट फेस के अंदर एक प्रोड़क्ट को यूज किया, तो वो प्रो जाना चाहूंगा बहुत क्लिरली कि उनको क्या-क्या चालेजिस थे, सबसे पहला वो चाहते थे कि जो भी प्रोड़क्ट को चूज करें वो लाइट वी तूसरा उसकी इंस्टलेशन बहुत एजी हो, और तीसरा वो लूवर्स कहीं न कहीं साग ना करें, वो ओवर दाइम, जैसे कि आपने देखाऊगा कि यह दो कुछ भी आप, लूवर्स जब डिफरेंट मेटल के अंदर लेते हैं, किसी और सब्स्ट्रेट के अंदर भी लेते हैं, वो लूवर्स कहीं ना कहीं बेंड होते हैं, और अगर आप जियर सी के अंदर लूवर्स रिजाइन करते हैं, तो कहीं ना कहीं, जियर सी के अंदर भी यह दिक्कत आती है, कि इंस्टलेशन बहुत टीरियस हो जाती है, अगर एक हाई राइस बिल्डिंग को, प्लस उनको आप स्कूर अंस्कूर नहीं कर सकते, तो कहीं ना कहीं, जो शाफ्ट के अंदर की मेंटेनेंस है, वो अपने अंदर हमसे ग्रिल बन बाई एक फॉर्स ता इंच भी इस प्लाइटीट इस क्रीन्स इन आप्सलूट लाइन लीनियर नूवर अब आप समझ सकते हैं कि कही ना कहीं अगर आखरेक्ट प्रेमनाज जी की टीम अगर ये फिल्टाग दे रही है तो कही ना कहीं अपने आप में ये प्रॉडट्ट एक ऐसा प्रॉडट्ट है जो आपके अपकमिंग प्रॉडट्ट के अंदर आपको 100% लूवर अप्लिकेशन के अंदर, प्लम्बिंग शाफ्स के अंदर ना की आपके खाली मनी को सेफ करेगा, आपके प्रॉडट्ट की एस्थेटिक वाल्यू को बढ़ाएगा, प्लस अट दे सेम ताइम, 100% आपको जीरो मेंटेनेंस प्रॉडट्ट मिल रहा है जो अपने आफ में कही ना कहीं है, इ वी, इज विव अत्मोस चारी की तो में चीरोच केु जीरोच रहरा है जीरोच के वाल्यूत्ट रहा है जीरोच को बढ़कर है, आपको जापके लूड़ को साँच के अंदर, श्या जैसलिए प्लबब बढ़कर है, त्यू प्यूएवगा हैूग है।